नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रंजना रावत और आप देख रहे हैं भागवत संदेश, जिसमें आज हम आपको सुनाएंगे संघ प्रमुख mohan bhagwat का वो संदेश जो उन्होंने 7 जून 2018 को नागपुर में दिया, जहां संघ प्रमुख ने कहा कि शक्ति के आधार पर किसी भी काम को किया जा सकता है और शक्ति संगठन से होती है, सबके साथ होने से होती है और शक्ति का उपयोग हमेशा दुर्बलों की रक्षा के लिए होना चाहिए।
कार्य कोई भी संपन्न होता है तो शक्ति के आधार पर संपन्न होता है। किसी भी कार्य को करने के लिए शक्ति चाहिए, ये जीवन का नियम है, विज्ञान सिद्ध नियम है। और शक्ति संगठन में होती है, सबने मिलके काम करने में होती है। और शक्ति को अगर शील का आधार नहीं रहा तो वह शक्ति दानवी शक्ति बनती है। अच्छी बातों का उपयोग बुरे कामों में होता है। विद्या विवादाय, धनम मदाय, शक्ति परेशान परपीड़नाय। विद्या प्राप्त लोग विवाद में समय गवाते हैं, सहमति नहीं बनाते। विद्या के आधार पर सहमति बननी चाहिए, लेकिन विवाद चलते हैं। धनपति लोग धन के मद में चूर हो जाते हैं, धन का वो उपयोग नहीं है। और शक्ति दूसरों के सब बातों की इच्छा करना और दूसरों को पीड़ा देना वो प्राप्त करने के लिए इसलिए करते ही। कौन करते हैं? दुष्ट लोग करते। खलस्य विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशान परपीडनाय खलस्य साधो हो विपरीतमेतत्। सज्जनों की गति उल्टी चलती है। ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। विद्या का उपयोग समाज में ज्ञान बढ़ाने के लिए करते हैं, धन का उपयोग दान में करते हैं और शक्ति का उपयोग रक्षण के लिए करते हैं, दुर्बलों का रक्षण करते हैं। शक्ति को शील का आधार चाहिए, बिना उसके अनियंत्रित शक्ति ये खतरे वाली बात है। और इसलिए उस शक्ति की उत्पत्ति, उस शील की उत्पत्ति समाज के आज के स्थिति में सब संकटों से, समस्याओं से उबार कर समाज श्रेय का मार्ग चलना चलने लगे। ऐसे ज्ञान की आराधना सब परिस्थितियों में अपनी तपस्या पर अडिग रहने के लिए वीरव्रत की।